विधि सत्संग एक ऐसा नाम जो कि चूरू की पहचान पूरे राजस्थान ही नहीं, भारतवर्ष में भी न्यायिक क्षेत्र में आज बड़ी पहचान के साथ उभर रहा है। अगर चूरू की बात करें तो यहाँ पर न्यायिक सेवा की शिक्षा छात्रों के द्वारा छात्रों को दी जाती है और एक ऐसा स्थान है जो कि गुरुजी प्रोफेसर महावीर सिंह जी यादव उनकी याद में, उनकी प्रेरणा से यहाँ शुरू हुआ और ये कार्य शुरू होते हुए उसको एक गति प्रदान करने के लिए अपना आ, समय दिया चंद्रशेखर जी पारिक ने। और आज जो है वो पौधा लगा था, वो वटवृक्ष बन चुका और उसको सिंचित करने वाले उसी ग्रुप के जो सिलेक्शन होते जाते हैं, जो आगे बढ़ते जाते हैं, वही वहाँ पर कोई ना कोई अपना सहायता, अपना रोल जो है अदा करते हैं। सभी जो न्यायिक मजिस्ट्रेट हमारे साथ हैं, इन्हीं इन सब की भी प्रेरणा जो है वो देने वाले चंद्रशेखर जी हमारे साथ हैं। चंद्रशेखर जी पारिक, आप भी न्यायिक मजिस्ट्रेट और आपने बहुत सारे न्यायिक मजिस्ट्रेट सिलेक्शन आपके सानिध्य में हुए, उसके बाद आपका सिलेक्शन हुआ, चयन हुआ। बहुत द्वंद्व रहा कि वो चयन लेना है या नहीं लेना है, लेकिन ये सब कुछ होते हुए भी आज आप न्यायिक अधिकारी हैं और बहुत ये मान के चलिए इनके फैसलों को जहाँ भी ये अपना फैसला सुनाते हैं, लोगों का बहुत दिल जो है, प्यार जो है वो इनको मिलता है। तो वो तो इनके क्षेत्र में जाएंगे तब आपको पता चलेगा, लेकिन आज हमारे बीच में है, इनके भी विचार हम जानेंगे और आप सब जो न्यायिक मजिस्ट्रेट हैं उनके विचार जानिए, फिर आपको पता चलेगा कि जीवन में सफलता कैसे प्राप्त की जाती है। हमारे महेंद्र जी जो हैं वो ज़रूर सीनियर विधि अधिकारी चूरू में लगे हुए हैं। बाकी हुक्मी चंद जी जो हैं वो आज न्यायिक मजिस्ट्रेट हैं, नारायण जी जो हैं वो न्यायिक मजिस्ट्रेट हैं, अविनाश जी जो हैं वो आज न्यायिक मजिस्ट्रेट हैं। तो एक एक ऐसा तबका है ये जो कुछ ना कुछ प्रेरणा रखता है और बच्चों के सामने जब खड़े हों तो कुछ अपनी बात कहते ही क्लिक करता है। तो हमें भी बचपन में कुछ बातें क्लिक हुई थी, ऐसे ही विद्वान लोग आए थे, तो आज भी हमारा इसमें यही बात हम करना चाह रहे हैं। हुक्मी चंद जी हमारे साथ हैं। हुक्मी चंद जी, विद्यार्थियों को परीक्षाओं में तैयारी के निमित्त अभी चंद्रशेखर जी ने अपनी बात कही, आपका एक्सपीरियंस विधि सत्संग से जुड़ा हुआ है, वो एक्सपीरियंस अगर शेयर करना चाहें क्या कहें?
मैं अ, सबसे पहले इस संस्थान से अ, 2009 में जुड़ा था। तो उस टाइम मैं बीएससी करके आया ही था। तो उस उसके बाद जब मैं आया था तो एकदम से यूँ कुछ भी याद नहीं होता था।
हम्म।
मैं बीएससी करके आया था, उस टाइम याद नहीं होता था। उस टाइम फिर नारायण भाई साहब थे, ये पढ़ाते थे, गुरुजी भी पढ़ाते थे।
हम्म।
जब इनके साथ सब लोगों के साथ हम बैठने लगे, इनको देखने लगे, तो कुछ टाइम तक तो यूँ फील होता है ये लोग बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं, बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं ये, हम अपने बस की बात नहीं है यहाँ।
हाँ, वो सॉफ्टवेयर चेंज करने का टाइम था वो।
हाँ हाँ। फिर धीरे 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 करीबन साल भर गुजरा, डेढ़ साल गुजरा, फिर इनको देखते रहे, ये लोग भी पढ़ रहे थे, फिर हम में भी धीरे धीरे उस वातावरण का फ़र्क पड़ा और हम भी धीरे धीरे पढ़ने लगे और हम भी धीरे धीरे सिलेबस वगैरह याद करने लगे। एक टाइम के बाद तीन साल के बाद जब हमारी एलएलबी कंप्लीट हो गई 2011 में, तो उसके बाद में चंद्रशेखर भाई साहब हमको पढ़ाने लगे थे।
हम्म।
फिर इन्होंने शुरू से एक एक चीज़ धीरे धीरे करते हुए स्टार्ट की थी और फिर इन्होंने गहराई से अध्ययन अध्ययन करवाना चालू किया। फिर ये हमको पढ़ाते थे, रेगुलर प्रत्येक स्टूडेंट पे वॉच करते थे, पढ़ाते थे, फिर सुनते थे, फिर ये बोलते थे कि ये इतना पढ़ाया तो कल ये सबके सामने सुनाना भी है। तो हल्का हल्का यूँ फिर प्रेशर भी रहता था और फिर अपने आप में आनंद भी आता था क्योंकि हम पढ़ते थे फिर सुनाते थे, आज ये टारगेट मिल गया, फिर दूसरे दिन सुना दिया, फिर नया टारगेट मिल गया। तो day by day day by day ऐसे करते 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 कैपेसिटी धीरे धीरे बढ़ती गई हमारी।
हम्म, तो मतलब एक कंपटीशन का जो भाव रहा वो स्वयं से होना शुरू हो गया फिर।
बिल्कुल बिल्कुल। जैसे हमारे साथ तीन चार और विद्यार्थी थे तो उनको भी देखते थे, लेकिन भाई साहब ने हमेशा ही ये चीज़ बताई थी कि हमेशा कंपटीशन खुद से ही है अपना।
जी, बहुत हम्म।
अपन अपन स्वयं में कितना सुधार कर पा रहे हैं, ये आकलन करना है हमेशा।
हम्म। बहुत सही बात है। तो ये कुछ बिंदु हैं जिनको हमें आज ही इंगित करना है, तभी हम आगे सफलताओं की ओर जाएंगे। नारायण जी हमारे साथ हैं, आप भी जो है जैसे चंद्रशेखर जी ने कहा कि कोई भी व्यक्ति यहाँ ऐसा नहीं है कि बहुत अर्थ से बहुत बड़ा हो, लेकिन अपने आप को अपने पैरों पर खड़ा करने वाला, बनाने वाला यहाँ पर स्ट्रगल के साथ बना है हर हर व्यक्ति। तो नारायण जी हमारे साथ हैं, बहुत स्ट्रगल के समय से मैं इनको देख रहा हूँ और आज आप न्यायिक मजिस्ट्रेट हैं, चूरू के लिए बहुत प्रेरणा की बात है। नारायण जी क्या कहेंगे, विधि सत्संग से शिक्षा प्राप्त की आपने, गुरुजी से भी शिक्षा प्राप्त की है, चंद्रशेखर जी से भी की है, क्या कहेंगे?
जी ज़रूर। गुरुजी हमेशा हमें सकारात्मक प्रेरणा देते थे और जैसे आपस में हम जब तैयारी करते हैं तो दूसरे की तैयारी को देखकर ये लगता है कि यार इसकी तैयारी तो मेरे से बहुत अच्छी है, इसका सिलेक्शन तो हो जाएगा, मेरा तो नहीं होगा। तो गुरुजी हमेशा यही कहते थे कि जैसे कुछ लोग जब कुछ बन जाते हैं, उनसे कोई पूछता है कि आपने तैयारी कैसे की, तो वो अपनी तैयारी को यूँ बढ़ा चढ़ा करके हम तो अठारह घंटे पढ़ते थे या सबसे मिलना छोड़ दिया था, फेसबुक व्हाट्सअप सब कुछ छोड़ दिया, तैयारी में जुटे रहते थे। तो ऐसा कुछ नहीं है, मतलब वो अपनी तैयारी को यूँ बताते हैं कि जैसे उन्होंने घास तो खाई नहीं, बाकी संघर्ष महाराणा प्रताप से कम भी नहीं किया।
अच्छा।
तो वो यूँ इतना बढ़ा चढ़ा कर बताते हैं, बाकी ऐसा कुछ नहीं है, नियमितता ज़रूरी है। अब मुझे जैसे मैं दुकान पर भी बैठता था तो दुकान पर बैठते समय भी अगर जिस समय ग्राहक नहीं है तो मैं अपनी किताब लिए रहता था, बैठा रहता था, पढ़ता रहता था। तो गुरुजी ने कहा भी था कि भाई जिस दिन नारायण पास हो जाएगा उस दिन अखबार में खबर आएगी कि चीनी तोलते हुए या तेल तोलते हुए नारायण मजिस्ट्रेट बना।
न्यायिक मजिस्ट्रेट बने।
और ठीक वही लैंग्वेज उसी प्रकार से मेरे बनने के बाद अखबार में आई कि तैयारी कर तो हाँ गुरुजी तो उस समय नहीं थे, लेकिन उनके वचन वो तो अपने अस्तित्व में थे, मौजूद थे, वातावरण में थे, वो तो होना ही था।
क्या बात। लेकिन उस समय गुरुजी नहीं थे। लेकिन उनके शब्द जो है वो वैसे के वैसे आए।
बाकी नियमितता मैं यही कहना चाहूँगा कि नियमितता ज़रूरी है और आ, मैंने जैसे आठ साल मैंने तैयारी की तो मैं हतोत्साहित नहीं हुआ कि भाई सबके हो रहे हैं सिलेक्शन मेरा क्यों नहीं हो रहा। मैंने ये सोचा कि जब अपना होना लिखा है या जब अच्छा जो हो रहा है सब अच्छा है और जिस समय मालिक ने तय कर रखा है, भगवान ने तय कर रखा है, उस हिसाब से निश्चित रूप से सिलेक्शन होगा या कुछ और भला। ज़रूरी नहीं कि हम भाई अपन जैसे अभी एक करोड़ एक अरब से ऊपर की जनसंख्या है अपनी तो अपन उसमें से कितने एक परसेंट सरकारी नौकर हैं।
सही बात है।
तो सरकारी नौकरी करना ज़रूरी नहीं है, लेकिन आप हतोत्साहित ना हो, अपना ईश्वर ने जो आपके लिए परिणाम सोच रखा है वो अच्छा सोच रखा है। आप अपना प्रयास करते रहें। हमारा काम प्रयास करने का है, विद्यार्थी का काम पढ़ने का, उसके बाद पेपर देने का है। आप पेपर देकर फिर मालिक पर छोड़ दो, मालिक ने जो आपके लिए अच्छा सोच रखा है वो आपको निश्चित रूप से मिलेगा।
बहुत बढ़िया, अच्छी बात कही है और अपनी एक प्रेरणा जो है आप तक पहुंचाई है। अविनाश जी हमारे साथ हैं, बहुत लंबे समय तक तैयारी करके आप जो है मजिस्ट्रेट अभी पिछली बार बने हैं। तो अविनाश जी, आपका एक्सपीरियंस बहुत लंबा है, ऐसे कुछ पिन पॉइंट टिप्स जो हमारे विद्यार्थियों तक पहुँचे।
जी, संघर्ष मेरा जो है बहुत लंबा है। 2008 में मैंने एलएलबी कर ली थी और सिलेक्शन अब 2020 में जा कर के हुआ है। तो इसके लिए मैं बस यही कहूँगा कि इसके अंदर जो तैयारी करते हैं उन्हें धैर्य नहीं खोना चाहिए, सबसे पहली बात तो। और जो आपके गुरु हैं और जो आपके मित्र जो तैयारी कर रहे हैं उनके संपर्क में आपको निरंतर रहना चाहिए। क्योंकि जैसे मैं था तो बीच में मेरी नौकरी जैसे लग गई थी बैंक में, तो मैं पूना चला गया था। फिर बीच में चित्तौड़गढ़ था, पर मैं चंद्रशेखर भाई साहब के, महेंद्र के, इनके संपर्क में था। तो ये मुझे जो भी पढ़ाई की चीज़ें कोचिंग में जो भी होती थी वो मुझे व्हाट्सएप पे भेज दिया करते थे। और उसके अलावा जब भी निराशा आती थी तो मैं इनसे बात कर लेता था। तो ये संपर्क में रहना बहुत ज़रूरी, नहीं तो अकेले आप फिर वो नहीं हो पाती तैयारी। तो ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं और आप लगे रहें। जो हम बचपन से पढ़ते आते हैं कि मेहनत का फल मीठा होता है और कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, तो ये वास्तविकताएं हैं ये चीज़ें कि आप निरंतर लगे रहें तो ईश्वर निश्चित रूप से आपको मेहनत का फल देता है।
बहुत बढ़िया है। और निरंतरता जो सफलता जो है वो निरंतरता के आगे का फल ही है, तो ज़रूर ये करते रहना चाहिए। अभी जो वर्तमान में विद्यार्थियों को एक सेवा दे रहे हैं, अविनाश जी ने अपनी पूरी बात बताई है। इनका हालांकि बहुत लंबा मैटर है, कभी बात करेंगे तो बहुत लंबा हो जाएगा और हम कभी चंद्रशेखर जी से इनके एक्सपीरियंस पीछे भी हमने करवाए, आगे भी शेयर करेंगे। महेंद्र जी हमारे साथ हैं। महेंद्र जी जो हैं अभी वर्तमान में विद्यार्थियों को संभालते रहते हैं, शिक्षा अपने हिसाब से चल रही है, लेकिन जो सीनियर होते हैं, जो थोड़ा ज़्यादा जानते हैं, वो अपने अनुभव जब बच्चों को शेयर करते हैं तो प्रेरणा मिलती रहती है। महेंद्र जी क्या कहेंगे विधि सत्संग के बारे में? आज बड़ा नाम जा रहा है और एक ये मान के चलिए कि ये जो सफलता के पुंज यहाँ पर हैं, इन्हीं का प्रकाश और फैलता जा रहा है, तो क्या कहेंगे इस बारे
सर, विधि सत्संग अब कोई संस्था नहीं रह गई है, ये एक परंपरा बन गई है जो कर्म से समर्पण की ओर जा रही है धीरे धीरे। जैसा कि हम आप भी देखते हैं, इसी शहर में आप जगह जगह प्रोग्राम आयोजित कर रहे हैं, हर वार्ड में आपको एक RJS नज़र आ भी रहा है। किसी भी विद्यार्थी की सफलता के लिए मैं सबसे बड़ी चीज़ मानता हूँ उसका अनुशासन। एक अनुशासित जीवन जब तक हमारा नहीं होता, हमारे उठने बैठने सोने जागने पढ़ने हर एक चीज़ का एक समय होता है, और जब अनुशासन जीवन में नहीं है ना तो हम सफलता की तरफ देखना एक बेईमानी सी लगती है। विद्यार्थी अनुशासित है, धैर्यशील है, तो सफलता अपने आप उसके पीछे आ ही जाएगी। ऐसा गुरुदेव भी कहते थे, हम भी, हमने भी देखा धीरे धीरे। हालांकि सब भाई साहब बैठे हैं बड़े, और मैंने तो उनको बहुत करीब से देखा। नारायण भाई साहब ने मुझे बहुत पढ़ाया जब मैं एलएलबी में था, तब यही थे, क्योंकि चंद्रशेखर भाई साहब जयपुर थे। फिर गुरुदेव ने जब संसार त्यागा उसके बाद भाई साहब के पास मैं पढ़ा, तो बहुत लंबा जीवन, लेकिन मैंने अपने जीवन में शायद ही कोई क्लास छोड़ी होगी। मैं मैनसर से अप डाउन करता था, सुबह सात बजे क्लास होती थी, बिना कोई संसाधन के भी मैं सात बजे क्लास में आता था। तो ये है। दूसरी बात, अगर हम विद्यार्थियों के संबंध में देखें कि परीक्षा में सफलता है सफलता, तो मैं ये कहता हूँ कि कोई सफलता और असफलता अंतिम नहीं है। आपने अपना कितना एफर्ट्स किए इस पे डिपेंड करता है। हम खाली अपने प्रयास करें, सफलता अपने आप होगी। असफलता भी असफलता नहीं, एक पायदान होता है, सफलता के तक जाने की एक सीढ़ी है, हमें उस पर से ही चलना चाहिए। और धीरे धीरे एक सहजता आ जाती है जीवन में और सिलेबस इतना आसान हो जाता है, उसको देखकर हम आराम से अपने साथी हैं, बड़े भाई हैं, गुरुदेव की प्रेरणा है, इस शहर में बहुत ज़्यादा सपोर्टिंग सहयोग भी रहा है लोगों का, इस संस्था को एक बहुत ऊंचे मुकाम तक ले जाने में। मैं उन सभी का ही धन्यवाद करता हूँ। जैसे सुबह में कार्यालय समय से पहले बच्चे सुबह जल्दी आ जाते हैं तो उनको भी समय देना, फिर कार्यालय समय के बाद रात को लेट तक अध्ययन करते रहते हैं, उनको कुछ मार्गदर्शन देना होता है। मुझे कोई दिक्कत आती है उन सभी बड़े भाइयों से मैं खुद मार्गदर्शन भी लेता रहता हूँ, क्योंकि सीखने की कोई उम्र नहीं होती। और मैं आजीवन इस गुण को धारण करने की अपेक्षा भी रखता हूँ खुद में कि मैं हमेशा इनसे सीखता रहूँ और अपने नीचे जो भी छोटे भाई बहन आएंगे उनको मैं अपने पास से जो कुछ दे सकूँ, अपने आप को जब तक पात्र पाऊँ, मेरे लिए गौरव की बात होगी, सौभाग्य होगा मेरा।
बहुत बढ़िया बात है। तो ये सारी बातें जो हमारे सामने आई हैं ये वही है, निरंतरता बहुत ज़रूरी है और समर्पण भाव जो है वो बहुत ज़रूरी है। अब चंद्रशेखर जी से जानना चाहेंगे, क्योंकि ये जो पौधा लगा उसमें पहला सिंचन जो है वो इन्हीं के द्वारा हुआ और आज भी इस पौधे की अब पेड़ बन चुका है, इसकी देखभाल रख रखाव जो है वो कभी-कभी आकर ये करते रहते हैं और इस वट वृक्ष का जो तना है वो मजबूत बना रहे, इसमें इनका बड़ा विचार रहता है। तो क्या कहेंगे चंद्रशेखर जी विधि सत्संग के बारे में आप आज बहुत बड़ा एक मोब देख रहे हैं इस विषय में, क्या कहेंगे?
देखो, प्रकृति में हम आए हैं तो जीवन जीना ही हमारा लक्ष्य नहीं है, वो तो प्रकृति अपने आप ज़िंदा रख ही रही है, सांस लेने वाला मालिक ले रहा है। लेकिन कुछ ना कुछ जब तक लक्ष्य नहीं हो तब तक ये इतना लंबा सांस लेने का प्रोसेस को कैसे बोर हो जाएँगे अदरवाइज़ तो। और उसमें कोई ऐसा नहीं हो जिसमें मोह हो या जो उसमें कुछ लाभ की गुंजाइश नज़र आए, उससे आप वज़न महसूस करेंगे जैसे कुछ चीज़ को घसीट रहे हो। तो यही है निस्वार्थ निष्काम सेवा, जिससे आम लोगों को आनंद मिले और वो खुश हों, उनकी खुशी वो वो हमें भी खुश करेगी। तो वो जगजीत सिंह जी की एक गज़ल है कि चलो घर से है मस्जिद दूर, चलो यूँ कर लें, एक रोते हुए बच्चे को हंसाया जाए। तो एक बेरोज़गार बच्चा वही रोता हुआ बच्चा नज़र आता है, तो उसको हेल्प की जाए।
जी।
और गुरुदेव को असली जो गुरु दक्षिणा यही है जो सब भाई लोग मिलके देते हैं।
जी, तो ये बात जो है चंद्रशेखर जी ने हमें कही है और आप इन सब शब्दों से जो है वो प्रेरणा ले सकते हैं और अपने जीवन की सफलता जो है वो अपने खुद के कर्मों से, खुद के व्यक्तित्व से प्राप्त कर सकते हैं। तो अब मैं इजाज़त लूँगा आप सभी से, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमारे दर्शकों को, विद्यार्थियों को बहुत अच्छी बात बताई। और अब मेरे साथी नरेश जी शर्मा के साथ मैं डॉक्टर मनोज योगाचार्य लेता हूँ इजाज़त। Trinetra TV के लिए नमस्कार।